ये देखे ये देखे बीजान चाची देखे कैसे घूर रही है अब मुझे ये।
हाँ तो क्या करूं? आंखों पर पट्टी बांधूं, मुंह पर टेप लगा लूं कि आप जनाब की शान में कोई गुस्ताखी ना हो जाए? हाँ शादी ना करा दी, पता नहीं मुसीबत डाल दी है मेरे गले में और तुम तो।
ये देख लें।
बेबाक, बिंदास और बोल्ड हैं वो, जिनकी आइडेंटिटी कर देती है लोगों को बहुत कंफ्यूज और इनके वीडियोस होते हैं सबसे यूनिक। आज हम जिनकी बात करने वाले हैं, पहली बार में लोग उनके वीडियोस देखकर हैरान हो जाते हैं और सबसे पहले यही क्वेश्चन आता है कि ये लड़का है या लड़की। तो उन सभी सवालों के जवाब लेकर मैं आई हूँ इस वीडियो में। तो hello friends and welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ और हेल्दी होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं social media influencer and dancer Monty Roy के बारे में। जानेंगे इनकी पूरी कहानी और साथ ही जानेंगे इनके इस ट्रांसफॉर्मेशन के पीछे क्या राज है। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, एंड तक ज़रूर देखना। मार्च 2002 को कोलकाता में एक बंगाली फैमिली में एक लड़के का जन्म हुआ, जिसे आज आप montyroy के नाम से जानते हैं। ये अपने मम्मी पापा के सिंगल चाइल्ड हैं। इन्होंने अपनी स्कूलिंग कोलकाता से ही कंप्लीट की। उसके बाद ये फ़िलहाल ग्रेजुएशन कर रही हैं। दोस्तों, मैं फीमेल सेंस में इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि अब इन्होंने अपना जेंडर पूरी तरह से चेंज कर लिया है। ऐसा इन्होंने क्यों किया उसके बारे में हम वीडियो में आगे जानेंगे। उससे पहले जान लेते हैं इन्होंने अपने सोशल मीडिया करियर की शुरुआत कब और कैसे की थी। इन्होंने अपने सोशल मीडिया करियर की शुरुआत टिकटॉक से की थी। 2018 में टिकटॉक पर वीडियोस बनाना शुरू कर दिया था। पहले ये उस पर डांस और लिपसिंग के वीडियोस बनाते थे, लेकिन उस पर ना कोई व्यूज़ आते थे, ना ही इन्हें कोई फॉलो करता था। फिर इन्होंने एक ट्रांजिशन वीडियो बनाया जिसमें ये विद इन अ सेकेंड एक लड़के से एक लड़की के गेटअप में आ जाते हैं। वो वीडियो इनका बहुत वायरल हुआ और उन्होंने साथ ही ऐसे अदर वीडियोस भी बहुत बनाए और सभी वीडियोस वायरल होने लगे। साथ ही इनके फॉलोअर्स भी बढ़ रहे थे। तभी montyroy का वो वीडियो यूट्यूब के रोस्टर्स के हाथ लग गया और उन्होंने montyroy पर जमकर रोस्ट बनाए और न जाने क्या क्या बोला। लेकिन montyroy का कहना था कि उन्हें इस सबसे बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि जिस प्रोफेशन में वो जाना चाहते हैं, acting and modelling, every negative positive publicity is good and result in popularity. और इनका कहना था कि इस सबसे वो और ज़्यादा पॉपुलर हो रहे हैं। और जब टिकटॉक बैन हुआ तो इनके 2.5 मिलियन फॉलोअर्स थे। टिकटॉक बैन होने के बाद ये बहुत डिप्रेस्ड हो गए और इन्हें एक बार को लगा कि इनका सब कुछ खत्म हो गया है, लेकिन फिर उन्होंने हार नहीं मानी और फिर से दोबारा सब कुछ स्टार्ट करने की सोची। तब ये इंस्टाग्राम रील्स पर वीडियोस बनाने लग गए। आज इनके इंस्टाग्राम पर 162 के फॉलोअर्स हैं और इनका एक यूट्यूब पर चैनल भी है जिस पर ये व्लॉग्स और मेकअप वीडियोस डालते हैं और उस पर आज 3.5 लाख सब्सक्राइबर्स हैं। चलिए दोस्तों, अब जान लेते हैं कि ये लड़के से लड़की क्यों बने और क्या राज है इनके इस ट्रांसफॉर्मेशन के पीछे। दोस्तों, जब ये स्कूल में थे इन्हें तभी रियलाइज़ हो गया था कि ये स्ट्रेट नहीं है और इन्हें मेकअप और लड़कियों की तरह ड्रेसअप करने में ज़्यादा इंटरेस्ट था और लड़कियों वाली टोन का होना और यहाँ तक कि इन्हें लड़के के लिए वो फीलिंग्स होना जो कि अपोजिट जेंडर में होती हैं, इन्हें लड़के ज़्यादा शुरू से ही बहुत अट्रैक्ट करते थे। हालांकि इन्हें उस सबसे स्कूल टाइम में बहुत प्रॉब्लम भी हुई और यहाँ तक कि इन्होंने अपना स्कूल जाना भी बंद कर दिया था और सोसाइटी के लोग इनके पेरेंट्स को और इन्हें न जाने क्या क्या बोलते थे, लेकिन इन्होंने उस सबसे ओवरकम किया और अपने आप को अपनी ओरिजिनल पहचान के रूप में इस्टेब्लिश किया कि वो एक लड़की हैं।
इनके फिजिकल अपीयरेंस और लुक्स चाहे जैसे भी हों, लेकिन वो एक लड़की की तरह अपनी लाइफ जीना चाहते हैं। यहाँ तक कि ये surgery भी कराना चाहते हैं और अपने आप को पूरी तरह एक लड़की में बदल देना चाहते हैं, लेकिन surgery ऑपरेशन के लिए डॉक्टर से पूछने पर अभी इनकी एज कम है, जो कि surgery के लिए सूटेबल नहीं है। मोंटी शादी भी एक लड़के से ही करना चाहते हैं और पूरी तरह एक नॉर्मल लड़की की ज़िंदगी जीना चाहते हैं। ये काफ़ी मॉडलिंग शूट्स और बंगाली सीरियल्स में भी काम कर चुके हैं। मोंटी के फेवरेट एक्टर हैं शाहरुख खान और इन्हें एक्ट्रेस दीपिका और ऐश्वर्या बहुत पसंद हैं। इनके फेवरेट यूट्यूबर हैं कैरी मिनाटी और इनका फेवरेट फूड है बिरयानी। मोंटी की फ्रेंडशिप काफ़ी अदर यूट्यूबर्स के साथ भी काफ़ी अच्छी है, जैसे नीलांजना धर। दोस्तों, अगर आप नीलांजना धर की लाइफ स्टोरी की वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट में पिन हुआ मिल जाएगा। मोंटी का सपना एक सक्सेसफुल डांसर बनने का है। चलिए मोंटी, आपके सारे सपने पूरे हों, इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं एंड करना चाहूँगी। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और कोई शिकायत या सजेशन करना हो तो कमेंट भी कर सकते हैं। Thank you for watching, stay safe and stay healthy.